हालो अब्रीवन आज हम बनाने वाले चॉकलेट के पर अगर आप मिलचार एक नए हो तो प्रीज उसका सिस्क्राइब करना बिल्कुल मत भीजिए तो चलिए शुरू करते यह मैंने चॉकलेट केक जो है रेडी करके लिया हुआ है आइसिंग करके अब इसमें हम जो है मिल्क क कीजिए सोन्दर उरह बहुत बनता है यह कि और दिखने में अब बहुत ही सुन्दर देखता है मतलब सो ड detect नहींद पसंद आता गरेगक इसे हर पसंदाना खें कि वाएट के साथ में敢 कաूंबिनीशन है दिकता भी बहुत सुन्दर किअ क्श्रेम है करके छोगलीट सब्सक्राइए मैं अच्छे से साइट्स को सिख चौड चौकलेट मैं अपने कड़ बाप बात Qatya करे से क्सके लिया तो कितना इस तरीका है बहुतrah बहुत कम आत् संब पैएंगे तो देखिए कितना सिंपल तरीके से मैंने इसको कावा करम कोट करके ले लिया है अबी जो है हम इसको बाजो में रोजिट्स बनाएंगे यह अगेन मैंने वाने में नोजल लिया हुआ है जो जैसे बेकरी में बनाते है आपने देखे होगे बेकरी में ऐसे बड़े बड़ी टॉपिंग स्ट्राइप बड़ा के देते हुए है देखने में बहुत सुंदर दिखता है केक भी बड़ा दिखता है और खाने में तो लाजवाब लगता है तो यह देखिए मेरे पास ऐसे चॉकलेट बॉल्स है मैं उससे आज डेकोरेशन करने वाली हूँ है चूटी फूटी या चैरी ने यूज़ करने वाली हूँ मैं देखिए कितना सुंदर दिख रहा है मिल्क कमपॉंड के साथ में चॉकलेट का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है इसको थोड़ा और अपने मिल्क कमपॉंड के साथ में जो है आम डेकोरेट करने वाले ताकि केक और प्यारा दिखे डेकोरेशन आपकी कितना सुंदर दिख रहा है कि अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो यूस्फूल लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ में तब तक देखते रहें डीजे केक्स एन ब्लॉग्स थांक्यू